सॉरी बच्चों, आज हम सुबह आपको आज का करंट अफेयर नहीं अवेलेबल करा सके, लेकिन आपको आज 29 जुलाई की जितनी भी महत्वपूर्ण खबरें हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले कुछ खबरें टाइगर से, जैसे 29 जुलाई को हम इंटरनेशनल टाइगर डे मनाते हैं। तो क्यों मनाते हैं? तो ऐसा हुआ था 2010 में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी टाइगर को बचाने के लिए। उसमें दो चीज़ें डिसाइड की। एक तो ये डिसाइड की कि 2022 तक हमें टाइगर्स की संख्या को डबल करना, पहली चीज़। और दूसरा, जिस दिन वो मीटिंग हो रही थी उस दिन को ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को टाइगर डे मनाने का भी डिसीजन लिया। तो 2010 में रूस के पीटर्सबर्ग में दो चीज़ें हुई, एक तो 2022 तक टाइगर की संख्या को डबल करना है और दूसरा उसी मीटिंग में ये डिसाइड किया कि 29 जुलाई को हम मनाएंगे टाइगर डे। अब हर देश ये कोशिश कर रहा है कि जितने भी उसके टाइगर 2009 में थे उससे डबल कब करना है 2022। इसमें एक देश तो सफल हो चुका है, वो देश है नेपाल। तो आपसे अगला क्वेश्चन ये बन सकता है कि ऐसा कौन सा देश है जिसने सेंट पीटर्सबर्ग का जो टारगेट था, इस टारगेट को बोलते हैं टी टू। टी टू मतलब टाइगर की संख्या डबल करना। तो टाइगर दिवस कब मनाते हैं? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई। क्यों मनाते हैं? क्योंकि ऐसा 2010 में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में डिसाइड किया था। और क्या डिसाइड किया था? ये भी डिसाइड किया था कि 2022 तक टाइगर की संख्या को डबल करेंगे और इस टारगेट को क्या बोलेंगे? T two. क्या कोई ऐसा देश है जो इस टारगेट को अचीव कर सका? हाँ, नेपाल ने बहुत पहले, दो साल पहले ही इस टाइगर को अचीव कर लिया है। चलिए अगली बड़ी खबर एक टाइगर रिजर्व से। तो जो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है उसको मैनेजमेंट के लिए अर्थ हीरोज अवार्ड, ये है सतपुड़ा नेशनल पार्क जो हमारा टाइगर रिजर्व है, होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में है, जिसका अब नया नाम नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट है। इसको मैनेजमेंट के लिए अर्थ हीरोज पुरस्कार मिला है। आपको ये समझ में आ गया? अब देखो, ठीक है, earth heroes awarded for management. Bilingual है, Hindi English दोनों के लिए अच्छा रहेगा। हम जो भी आपके लिए स्लाइड्स लाएंगे वो Hindi English दोनों के लिए लाएंगे। चलो अब दूसरी चीज, इंडिया में सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी वेस्टर्न घाट में, पश्चिमी घाट में है, क्योंकि यहाँ जैव विविधता वैरायटी बहुत ज़्यादा है। ऐसी सतपुड़ा जो टाइगर रिजर्व है या जो सतपुड़ा माउंटेन रेंज है वहाँ भी बहुत ज़्यादा है। तो जैसे इसको घाट बोलते हैं, ऐसी सतपुड़ा को भी नदन घाट बोलते हैं। तो बायोडाइवर्सिटी की वजह से वेस्टर्न घाट की तरह सतपुड़ा को भी एक घाट बोलते हैं, नदन घाट। तो ईस्टर्न घाट वेस्टर्न घाट तो है ही है, सतपुड़ा को भी ऐसी निक नेम दे देते हैं उत्तरी घाट। तो आपसे पूछ सकते हैं कि किस पर्वत श्रृंखला को उत्तरी घाट कहते हैं, which mountain range is called also northern Ghat. चलो अगली बड़ी खबर, अगली बड़ी खबर है यह है महामंडलेश्वर अखिलेशानंद गिरी। क्या होता है भारत मध्य प्रदेश में गौ पालन और पशु संवर्धन बोर्ड, Hindi English दोनों में एक ही नाम है, गौ पालन एवं पशु संवर्धन बोर्ड, उसका जो चेयरमैन होता है वो होता है सीएम। तो हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान गौ पालन एवं गौपालन एवं पशु संवर्धन बोर्ड के चेयरमैन हैं। इसके अलावा जो हमारे पशुपालन मंत्री, जो हमारे पशुपालन मंत्री लाइव स्टॉकिंग मिनिस्टर रहते हैं, वो बनते हैं उसके वाइस चेयरमैन। इसके अलावा दो वाइस चेयरमैन को नॉमिनेट किया जाता है बाहर से। तो समझ में आ गया, गौपालन और पशु संवर्धन बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? हमारे मुख्यमंत्री। इसके अलावा जो पशुपालन मंत्री लाइव स्टॉकिंग मिनिस्टर रहते हैं, वो होते हैं उसके वाइस चेयरमैन। इसके अलावा दो उपाध्यक्ष, दो वाइस चेयरमैन बाहर से बुलाते हैं, उनमें से एक अखिलेशानंद गिरी जी भी है। तो आपसे पूछा जाएगा किस संत को मध्य प्रदेश गौपालन एवं पशुपालन संवर्धन बोर्ड का वाइस चेयरमैन नॉमिनेट या मनोनीत किया गया है, तो अखिलेशानंद। इसके अलावा इसी बोर्ड में एक एग्जीक्यूटिव कमेटी या वर्किंग कमेटी या कार्यकारी समिति भी होती है, उसके इन्हें अध्यक्ष बनाया गया है। तो बोर्ड का चेयरमैन होता है सीएम, ये बने हैं वाइस चेयरमैन मतलब उपाध्यक्ष। इसके अलावा उसी बोर्ड में एक कार्यकारी समिति होती है, वर्किंग कमेटी होती है, उसका अध्यक्ष। तो दो चीजें इन्हें मिली हैं, एक तो बोर्ड के वाइस चेयरमैन उपाध्यक्ष बने हैं और जो बोर्ड की कार्यकारी समिति है, वर्किंग कमेटी है, उसके वाइस चेयरमैन, उसके चेयरमैन बने हैं। तो बोर्ड के वाइस चेयरमैन, क्योंकि इसका चेयरमैन केवल सीएम होता है, और वर्किंग कमेटी के वाइस चेयरमैन बने हैं अखिलेशानंद गिरी। टाइगर से बड़ी खबर है घोरेला मॉडल। घोरेला मॉडल क्या है? क्या होता है, कान्हा किसली में जब किसी की, किसी भी टाइगर की माँ की डेथ हो जाती है, टाइग्रेस की, है ना, जो मादा बाघ रहती है उसकी डेथ हो जाती है, तो उनके बच्चों को पाला जाता है चिड़ियाघर टाइप की जगह में, जिसे कहते हैं घोरेला इनक्लोजर। तो कान्हा किसली में ऐसी एक जगह है जहां अगर किसी भी मादा बाघ टाइग्रेस की डेथ हो जाती है उसके बच्चों को पाला जाता है। इसका जब वो बड़े हो जाते हैं तो उनको ट्रेनिंग देने के बाद जंगल वापस छोड़ा जाता है। ट्रेनिंग का मतलब क्या है? ट्रेनिंग का मतलब यह है कि जब उन्हें पाला जाता है तो उनमें जंगली गुण धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं, तो उनमें वापस रीवाइल्डनेस, वापस जंगली होने की ट्रेनिंग दी जाती है, क्योंकि जंगल में छोड़ेंगे तो लोमड़ी खा जाएगी शेर को, समझा कि वो इतने कमजोर हो जाते हैं। तो घोरेला इनक्लोजर बहुत फेमस है क्योंकि इसने अभी नौ टाइगर, इससे नौ शेर को, नौ टाइगर को वापस जंगल में छोड़ा गया है। तो आपसे पूछ सकते हैं जो घोरेला इनक्लोजर है वो किस नेशनल पार्क का या किस टाइगर रिजर्व का हिस्सा है, तो वो कान्हा किसली। तो टाइगर रिजर्व की कितनी खबरें हो गई? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे पहली खबर, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को मैनेजमेंट के लिए अर्थ हीरोज अवार्ड दूसरी खबर, तीसरी टाइगर से खबर है कि घोरेला मॉडल या घोरेला इनक्लोजर से फिर से टाइगर को जंगल में छोड़ा जा रहा नो, क्योंकि वो बड़े हो चुके हैं। चलो अगली बड़ी खबर, तो घोरेला मॉडल समझ में आ गया, इनक्लोजर। अगली बड़ी खबर ये है नंदू नाटेकर, ये बहुत ही फेमस बैडमिंटन प्लेयर थे, ये छह बार नेशनल चैंपियन भी रह चुके हैं और सबसे बड़ी बात इन्हें 1961 में अर्जुन अवार्ड मिला था। ये अवार्ड पाने वाले वो फर्स्ट बैडमिंटन प्लेयर थे। तो नंदू नाटेकर जी का निधन हो गया है, ठीक है, आपसे पूछ सकते हैं क्योंकि ये अर्जुन अवार्ड पाने वाले पहले बैडमिंटन प्लेयर है, ठीक है। चलिए ये हो गया आपकी अगली खबर। अगली खबर है ये कनाडा की लॉरी रोली बेन, ठीक है, तो ये है कनाडा की रोली बेन। इन्हें दुनिया की सबसे पावरफुल गर्ल, सबसे शक्तिशाली लड़की का खिताब मिल गया है। इन्होंने केवल सात साल की एज में 80 किलो वजन उठा लिया है। इन्हें छोटी बाहुबली, जूनियर बाहुबली भी कहा जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा दुनिया की सबसे शक्तिशाली लड़की का अवार्ड या खिताब या टाइटल किसको मिला है, तो रोली बेन कनाडा को। चलो अब हम क्या लास्ट खबर और देख लेते हैं। अडानी, जो इंडिया की टीम ओलंपिक के लिए गई थी, इसके स्पॉन्सर अडानी थे। इसके अलावा इंडिया, इसके अलावा इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन ने भी इनको अपना स्पॉन्सर बना दिया। तो आपसे पूछा जाएगा ओलंपिक में इंडियन टीम का स्पॉन्सर किसको बनाया गया, अदानी, अंबानी, वीवो, पतंजलि टाइप का। तो आप याद रखना है कि टीम इंडिया के ओलंपिक स्पॉन्सर अडानी जी हैं, ठीक है, आपसे इतना पूछा जाएगा। चलो अब पिछले वीडियोज के क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का पहला ग्रीन एसईजेड कौन सा था? तो आपको बताना, ए ऑप्शन है मंडला, नहीं, हाँ Mandla, B option Porbandar, C option Surat और डी ऑप्शन है कांडला। आपको बताना है ए बी सी डी में कौन सा है। मंडला कोई पोर्ट नहीं है, पता नहीं ऑप्शन में कैसे आ गया, ये पोर्ट है, ये बंदरगाह है। तो भारत का पहला ग्रीन एसईजेड कौन सा बंदरगाह है? तो इसका सही आंसर होगा डी, कांडला। यही 1965 में आपका पहले ईपीजेड था, यही आपका एसईजेड बना और यही आपका अब ग्रीन एसईजेड बना है Indian building green building council के द्वारा प्लेटिनम रेटिंग। तो कांडला को प्लेटिनम रेटिंग दी है इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने, जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, इसलिए यह इंडिया का पहला ग्रीन एसईजेड है। अगला क्वेश्चन, इंदिरा जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, जो इंदिरा संयुक्त सैन्य अभ्यास है, वो किन दो देशों के बीच में था? आपके ऑप्शन है ए इंडिया बांग्लादेश, दूसरा है इंडिया यूएसए, तीसरा है इंडिया रसिया और चौथा है इंडिया और नेपाल। तो इंदिरा 21 क्योंकि 2021 में हो रहा है, एक अगस्त से हो रहा है, किन दो देशों के बीच में हो रहा है? तो इसका आंसर है सी, इंडिया और रूस। इसका आंसर क्या होगा? इंडिया और रूस। अगला क्वेश्चन, कर्नाटक के नए सीएम कौन बने हैं? A option Dharmendra Pradhan, B option Basavaraj Bommai, C option है बी एस येदियुरप्पा और डी ऑप्शन है गोविंद करजोल। आपको बताना है कर्नाटक के नए सीएम कौन बने हैं। तो इसका सही आंसर है बी, बासवराज। अभी ये रिटायर्ड हो गए हैं ये वाले, ठीक है, और ये है ही नहीं। तो बी एस येदियुरप्पा ने रिजाइन किया है और नए बने हैं बासवराज बोम्मई। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि सुप्रीम कोर्ट का बोम्मई केस क्यों फेमस है। ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि सुप्रीम कोर्ट का बोम्मई केस क्यों फेमस है।
इसका लास्ट क्वेश्चन, इंडिया में अभी धोलावीरा को, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक प्लेस है आर्कियोलॉजिकल, उसको कौन से नंबर का world heritage place, world heritage site, विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है? Fortieth, thirty ninth, forty one, forty first या फोर्टी सेकेंड, कौन से नंबर का है? तो इसका सही आंसर है ए बी सी डी में ए, चालीसवां। तो ये आपकी आज की सभी खबरें हो गई हैं। इसके बाद हम अगले अन्य वीडियो के साथ आपके सामने जल्द प्रस्तुत होंगे। Thank you.